बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। DADO K KITCHEN SAY Dado की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज हम घर पर बनाएंगे जी बहुत ही आसान तरीके के साथ ChickenShashlik। ये बनाना बहुत ही आसान है और बहुत मज़े की बनती है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलें हम बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की जानिब। इसके लिए 500 ग्राम चिकन बोनलेस, एक प्याली टमाटो केचप, चार टमाटर कटे हुए, दो प्याज कटी हुई और दो ही शिमला मिर्च, इनको बड़ी बड़ी क्यूब्स में काट लिया है। चार टेबलस्पून इसमें ऑयल, एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, आधा टेबलस्पून जो है वो चाइनीज़ सॉल्ट, दो टेबलस्पून चीनी, एक टीस्पून काली मिर्च और एक ही टीस्पून इसमें जाएगा नमक। नमक कम डालेंगे क्योंकि सोया सॉस और चिल्ली सॉस वगैरह में भी नमक होता है। इसमें सोया सॉस जाएगा तकरीबन दो चम्मच डालूँगी, दो टेबलस्पून। चार टेबलस्पून जाएंगे चिल्ली सॉस के और दो ही टेबलस्पून जाएंगे इसके अंदर सिरके के। ठीक है जी, चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखें जी, पैन चूल्हे पे चढ़ा दिया। अब इसमें मैंने डाल दिया है ऑयल। अब ऑयल जैसे ही गर्म होता है तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी लहसुन। ये मैंने लहसुन डाल दिया इसके अंदर। ये लहसुन का पेस्ट है, अगर आप चाहें तो आप लहसुन को चॉप करके भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो गया तो अब इसमें मैं डाल दूँगी चिकन। चिकन हम थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि इसकी जो स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाए और इसका थोड़ा सा पानी खुश्क हो जाए। जैसे ही चिकन का रंग चेंज होगा तो इसमें बाकी चीज़ें हम शामिल करेंगे। ये ChickenShashlik घर में बनाना बहुत ही आसान है और बाज़ार से कहीं ज़्यादा अच्छा बनता है और बच्चे इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप इसको ज़रूर बनाइएगा। ये देखें जी, चिकन का रंग थोड़ा सा चेंज हो गया, लहसुन भुन गया। अब इसके अंदर मैंने दो टीस्पून के करीब, दो टेबल स्पून के करीब है, दो टेबल स्पून इसमें मैंने सोया सॉस डाल दिया है और दो ही टेबल स्पून इसमें सिरका डाल दिया, सफ़ेद सिरका। और अब इसमें जाएगा रेड चिली सॉस। ये चार टेबल स्पून है, रेड चिली सॉस के चार टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दिए हैं। और अब इसको हम पकाएंगे। ये तेज़ आग पे पकेगा, इसको हम हल्की आग पे नहीं पकाएंगे, तेज़ आग पे पकाएंगे ताकि साथ साथ इसका पानी खुश्क होता रहे और ये चिकन बोनलेस है, बहुत जल्दी गल जाने वाला। अब इसमें ये सारे स्पाइसेस जाएंगे जिसमें कुटी हुई मिर्चें हैं, चाइनीज़ सॉल्ट है, चीनी है, नमक है सफ़ेद और काली मिर्चें। इसको हम तेज़ आग पे थोड़ा सा भून लेते हैं, लेकिन हम इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रखेंगे ताकि गोश्त जो है वो अच्छी तरह से गल जाए।
इसमें तकरीबन आधा कप मैंने डाल दिया है पानी का और इसको पाँच मिनट तेज़ आग पे रखूँगी। ये देखें जी, इसका पानी खुश्क हो चुका है और इसमें थोड़ी थोड़ी सी सिर्फ ग्रेवी है। अब ऐसे मौके के ऊपर जब इतना सा पानी रह जाए तो हम ये सारे प्याज इसमें डाल देंगे, कटे हुए प्याज। देखें क्यूब्स काटी हुई हैं बड़ी बड़ी, और इसी तरह से शिमला मिर्च जो है वो भी बड़ी बड़ी कटी हुई हैं, वो भी डाल दी हैं, टमाटर भी डाल दिए हैं। अब इसको हम हिला लेते हैं। व्यूवर्स, आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें, बहुत दिल खुश होता है और दिल चाहता है कि हम नई से नई रेसिपीज़ बना के आपके सामने रख दें। ठीक है जी, ये देखें चिकन गल चुका है और हमने सिर्फ दो मिनट के लिए ढक्कन रखा था ताकि सब्जियां जो हैं वो ज़रा नरम हो जाए, थोड़ी सी नरम। अब इसमें एक प्याली केचप डाल दिए और इसको दो मिनट तेज़ आग के ऊपर हम पकाएंगे, तेज़ आग के ऊपर। ठीक है, ये तकरीबन तैयार है बिल्कुल शाशलिक। इसको हम उबले हुए चावलों के साथ पेश करेंगे और ये चावलों के साथ ही पेश किया जाता है और बहुत मज़े का बनता है। मैं अब इसको डिश आउट करती हूँ। ये देखें जी, चावल मैंने रख दिए हैं डिश में और अब मैं ये सारा शाशलिक जो है वो प्लेट में डाल देती हूँ। देखें कितना खूबसूरत, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी खुशबू, बहुत मज़े का, बाज़ार से कहीं ज़्यादा अच्छा और इकनॉमिकली भी बाज़ार से बहुत बेहतर। आप घर पे इसको बनाएं, इसको ट्राई करें और मुझे दुआएं दें। बच्चे भी खुश, बड़े भी खुश, सब बड़े शौक़ से इसको खाएंगे। Chinese food तो आजकल बहुत शौक़ से खाया जाता है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ठीक है, देखें जी ये कितना अच्छा बना है और कितना माशाल्लाह खूबसूरत। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ DADO की तरफ से, और अपना बहुत ख्याल रखिएगा।